IPL 2022 के लिए आठ टीमों की रिटेंशन लिस्ट सामने आ चुकी है MS Dhoni की कप्तानी वाली सेनने सूपर किंग यानि कि CSK ने अपने चार धुरंदर खिलारियों को रिटेन किया है बाकी खिलारी रिलिज हो चुके हैं CSK ने पहला रिटेंशन रविंद जडेजा को दिया है उसके बाद दूसे नमबर पर कप्तान धोनी है तीसे नमबर पर मोयन अली और चोथे नमबर पर धुआधार बल्लेबाज रितुराज गायकवार को रिटेन किया गया है अब नमबर मेगा उक्षन का है और हर को ये जानना चाहता है कि धोनी की टीम मेगा उक्षन में किन-किन खिलाडियों के पिछे जाएगी तो आईए हम आपको बताएंगे कि मेगा उक्षन के लिए धोनी के मन में क्या है सबसे पहले आपको बता दें कि दोनी सबसे पहले अपने पुराने खिलारियों के पीछे जाएंगे जिनमें डुपलेसी, ब्रावो, दीपक चहर और शारदुल ठाकुर जैसे खिलारी होंगे लेकिन इन खिलाडियों के बाद भी दोनी का मन जिन खिलाडियों को खरीदने का है हम आपको उन खिलाडियों की पूरी लिस्ट बताएंगे सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि BCCI ने पहले से ही ये तैक किया है कि मेगा उक्षन के बाद टीमों के पास कम से कम 18 खिलाड़ी और जादा से जादा 24 से 25 खिलाड़ी होने चाहिए लेकिन अब जिन खिलाड़ियों को चेनई खरीदने की कोशिश करेगी इनमें सबसे पहले ओपनर की बात करते हैं तो अपनर के तोर पर चेनई एरोन फिंच, देवदत पडिकल, शिखर धवन, क्रिस लिन और सुब्मन गिल जैसे खिलाड़ियों को लाने की कोशिश करेगी इतना ही नहीं टीम की कोशिश होगी कि डेविड वोर्नर, इशान किशन और कुंटन डिको को भी टीम में शामिल किया जाए जो दूसी टीमों के लिए अच्छा प्रदर्शन कर चुके हैं तो महीं मद्धम करम की बात करते हैं इसके बाद टीम के निशाने पर मिडल ओडर के लिए कुरुनाल पांडिया, हार्दिक पांडिया, शेय सायर, इस्टेवी स्मित, एयोन मॉर्गन और दिनेश कार्थिक जैसे खिलाड़ी होंगे फिनिशर के तोर पर भी टीम के टार्गेट पर लियाम लिवनिश्टन, शारुक खान, शिम्रन हेट मायर जैसे खिलाड़ी होंगे धोनी अपने पुराने खिलाड़ी डोयन ब्रावो को भी टीम में वापस लाने की भरपूर कोशिश करेंगे तेज गेंदबाज तेज गेंदबाजी में टीम अपने पुराने खिलाड़ी दीपक चहर और शार्दुल ठाकुर के लावा ट्रेंट बोल्ट, हर्शल पटेल, आवेश खान, कगीसो रवारा के लावा टीम साओधी को भी अपने टीम में लाने की कोशिश पूरी करेगी जो लोग MS धोने को अच्छे से जानते हैं उन्हें पता है कि उनकी प्लेंग 11 में कम से कम एक विदेशी तेज गेंदबाज जरूर होता है अब वो खलाड़ी कौन होगा, ये देखना दिल्चस्प होगा स्पिनर, अगर स्पिनर की बात करें तो स्पिनर के लिए CS की की निजर राहुल चहर, राशित खान, मुहबद दबी, मुझीवर रह्माद, रवी बिश्नोई, यजुवेंदर चहल और ईशोडी की हो सकती है इसके साथ ही टेस्ट की एक पारी में दस विकेट लेने वाले गेंबाज, एजाज, पटेल पर भी CS के निशाना साध सकती है तो ये थी चेन्नई की IPL 2022 की टार्गेट लिस्ट, आपका इस लिस्ट में कौन से खिलारी को एड़ करने का मन है, ये भी आप हमें कमेंट करके बताईए साथ ही ये भी बताईए कि चेन्नई को इस लिस्ट में से किन खिलारियों को लेना चाहिए आपका जो भी मानना है हमें केमेंट करके जरूर बताएं